हेलो नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे आज के editorial सेशन की, और सेशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेशन Ashish Classes एप्लीकेशन के बारे में। ये एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन है जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ जब आप इसको डाउनलोड कर चुके होंगे तो इस प्रकार से बहुत सारे पेड कोर्सेज आपको नजर आएंगे। इन पेड कोर्सेज का डिस्क्रिप्शन जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, ऐसे डिस्क्रिप्शन नजर आता है। एक पेड कोर्स यहाँ उपलब्ध करवाया गया क्लोज टेस्ट इन पैराजम्बल का, ये आप बाई कर सकते हैं। और इस पेड कोर्स की खास बात यह है कि यहाँ जो भी क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल आपको प्राप्त होता है उसका पी डी एफ और साथ में वीडियो सॉल्यूशन और सारे के सारे क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल यहाँ पर न्यूज़पेपर से बनाए गए हैं। तो अपने आप में एक अच्छे लेवल के क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल आपको प्राप्त होंगे। वोकेबलरी एक ई बुक के रूप में आपको उपलब्ध है। ई बुक सेक्शन में अगर जाएंगे तो वहां पे दो ई बुक्स वोकेबलरी की है, जहां पे the Hindu words जनवरी से लेकर जून तक के वर्ड्स, फिर जुलाई, अगस्त एंड सितंबर के वर्ड्स। साथ ही एक ई बुक उपलब्ध करवाई गई है एयरफोर्स और नेवी के बच्चों के लिए। अगर उनको मॉक टेस्ट चाहिए हो, प्रैक्टिस सेट चाहिए हो, तो वहां पर आपको ई बुक के माध्यम से प्राप्त आप कर सकते हैं। ये वाला बैच एक तो स्टार्ट कर ही चुके हैं, कल हर वेंसडे को स्टार्ट होता है, तो अब नेक्स्ट वेंसडे के लिए बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप रजिस्ट्रेशन ओपन है, वहां से आप बाई कर सकते हैं। बात करेंगे कॉमन एरर की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, I will go there and to talk to him. देखिए एंड यहां पे दे रखा है, एंड से पहले आपको देखा है will model है, मॉडल के साथ we zero है, तो जब मॉडल के साथ we zero लगता है तो पता ही है आपको, तो एंड के बाद में भी सेम चीज यहां पे अप्लाई की जाएगी, तो टू नहीं आएगा। जैसे यहां बेयर इन्फिनिटिव है, केवल we zero है, वैसे यहां भी टू नहीं आएगा। सेकंड गलत है, टू के स्थान पे सीधा यहां पे टॉक ही जोड़ेंगे, ठीक है ना। कई बच्चे पूछते हैं सर we zero क्या होता है। We zero उस कॉन्सेप्ट को कहा जाता है जिसके साथ आप I N G apply कर सकते हो। फर्स्ट फॉर्म और we zero में थोड़ा सा डिफरेंस यही है, फर्स्ट फॉर्म में I N G लगे ना लगे दोनों सी बातें हैं, लेकिन we zero एक ऐसी चीज है जहां पे I N G जरूर लगेगा। तो I will go there and talk to him, ये टू नहीं लगना चाहिए। सेकंड जो क्वेश्चन है, he does nothing but to watch television. तो यहां पे देखिए बट they रखा है, यहां बट का मतलब है के अलावा, ठीक है, तो वह और कुछ नहीं करता है, केवल टेलीविजन देखता है, ये इसका मीनिंग है, बट प्रेपोजिशन के रूप में है। तो इसके बाद भी सीधा बेयर इन्फिनिटिव ही लगता है, मींस बेयर इन्फिनिटिव का मतलब सीधा we zero, to लगाने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो यहां टू हटा देंगे तो क्या बनेगा, he does nothing but watch television, to नहीं लगेगा, ठीक है, आपका आंसर होगा दो नंबर। और तीसरा जो है, they have nothing to do except to sit idle. तो यहां भी देख लीजिए, they have nothing to do, उसके उनके पास करने को कुछ नहीं है एक्सेप्ट इस चीज के अलावा। जैसे बट का मीनिंग था के अलावा, वैसे ही एक्सेप्ट का मीनिंग भी के अलावा या के सिवाय होता है। तो यहां भी सीधा आप बेयर इन्फिनिटिव जोड़ेंगे, टू लगाने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो यहां पे भी आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा, तीन नंबर होगा, राइट। तो ये तीनों ही टू को हटाना था तीनों क्वेश्चंस में, लेकिन अलग अलग चीजें हैं, ध्यान रखेंगे। बट प्रेपोजिशन के रूप में हो, एक्सेप्ट दे रखा हो, आगे बेयर इन्फिनिटिव लगाना है। और ये वाला जो था वो मॉडल के साथ we zero है और एंड अपने दोनों ओर सेम चीजें लेता है, उस कॉन्सेप्ट से हमने इसको सॉल्व किया।
अब हम बात करेंगे आज के editorial की, टू together. ये टाइटल है। टू together का मतलब क्या है? टू का मतलब दो, together का मतलब साथ। तो दो देश यहाँ पे साथ हैं, कौन कौन से? भारत और यू एस। ठीक है, इस बात को लेकर ये आर्टिकल है। और भारत और यू एस साथ हैं तो चाइना के मतलब बिल्कुल विरुद्ध हैं, चाइना को अपोज कर रहे हैं दोनों देश, इसी की बात है। लेकिन भारत ने यहाँ पे अपना स्टैंड यहाँ पे क्लियर किया है कि ये हमारा द्विपक्षीय मामला है, हम और चाइना दोनों मिलकर सुलझा लेंगे, यहाँ में किसी दूसरे देश के इंटरफेरेंस की आवश्यकता नहीं है। ये कुछ यहाँ पे संदेश लेखक यहाँ पे देना चाहेगा। तो आप आर्टिकल को एंड तक देखें, इस सेशन को एंड तक देखें, जो भी इंपॉर्टेंट बिंदु हो वो सब नोट करते चलें, जो कुछ भी आपने कल देखा हो वो सब रिवाइज करके आए। ये हमेशा बताता हूं मैं, सेशन को पूरा जरूर देखा करें। सेशन को पूरा देखोगे, रिवीजन करते रहोगे तो निश्चित रूप से जो आप चाहते हैं अंग्रेजी में करना वो सब आप प्राप्त कर पाएंगे। आइए स्टार्ट करें। The India U S foreign and defence minister, तो ये कह रहा है इंडिया यू एस, भारत और यू एस के फॉरेन विदेश मंत्री, डिफेंस रक्षा मंत्री, मिनिस्टर्स दो हो गए, इस कारण से मिनिस्टर्स लगाया। तो भारत के विदेश और रक्षा मंत्री, मीट, मीट का मतलब यहां पे क्या है? मीट से मतलब है जो इनकी मुलाकात हुई है, जो इनकी मीटिंग हुई है। तो इन दोनों देशों के जो विदेश और रक्षा मंत्रियों के बीच में मीटिंग हुई है for the two plus two mechanism. Mechanism का मतलब सिस्टम होता है। टू प्लस टू इसलिए कि अमेरिका की तरफ से भी विदेश मंत्री और यहाँ रक्षा मंत्री आए हैं, तो भारत की तरफ से विदेश मंत्री रक्षा मंत्री हैं, तो टू प्लस टू हो गया। मैकेनिज्म सिस्टम को बोलते हैं। जस्ट अ वीक बिफोर मतलब केवल एक सप्ताह पहले the U S elections, किससे एक सप्ताह पहले? यू एस चुनाव से। Is proof, तो इज यहाँ पे इस मीट के लिए है, जो ये इनकी मुलाकात है, ये एक एक सबूत है, एक प्रूफ है किस चीज का? That bilateral ties, bilateral ties का मतलब होता है द्विपक्षीय संबंध, बिटवीन the two countries, किसके बीच में? दो देशों के बीच में, चूंकि दो की बात है तो बिटवीन आना ही था। Are on a firm footing, firm का मतलब दृढ़ और फुटिंग का मतलब आधार होता है, तो यहाँ पे सॉलिड आधार पर है। ठीक है, तो यहां कहना चाहता दोनों देशों के बीच में जो द्विपक्षीय संबंध है वो काफी सॉलिड है, काफी सुदृढ़ है। एक बार फिर से देख लीजिए, तो भारत और यू एस के जो विदेश और रक्षा मंत्रियों की मीटिंग है दो टू प्लस टू मैकेनिज्म के लिए, ठीक है, ये टू प्लस टू मीटिंग है, एक वन प्लस वन होती है, तो दोनों देशों के एक एक प्रतिनिधि होते हैं, यहाँ पे टू प्लस टू दोनों देशों के दो दो प्रतिनिधि मिले हैं। ये भी एक सप्ताह पहले जब यू एस के चुनाव होने वाले हैं उससे एक सप्ताह पहले, तो ये जो मीटिंग है ये एक प्रूफ है कि दोनों देशों के बीच जो द्विपक्षीय संबंध है वो काफी प्रगाढ़ है, काफी सॉलिड स्तर पर है। ठीक है, तो यहाँ फर्म फुटिंग का लिख सकते हो, फर्म का मतलब होता है सुदृढ़ और फुटिंग का मतलब बेस है, आधार है, तो सॉलिड यहाँ पे रिश्ते हैं, ये कहना चाहता है। आगे बात करें, ऑस्टेंसिबली, ऑस्टेंसिबली का मतलब होता है कि देखने पर तो ऐसा लगता है, ऊपरी तौर पर देखें तो ऐसा लगता है। आप इसके सिनोनिम्स देखिए, अपेरेंटली होता है, सीमिंगली है, एविडेंटली है, ठीक है, स्पष्ट रूप से। तो ऑस्टेंसिबली ये एक एडवर्ब भी है। The purpose was to conduct. अब ये ऊपरी तौर पर अगर देखेंगे मीटिंग को, अगर आप जैसे हम एक एक दर्शक बन के देखें, एक पाठक बनकर देखें। आप अगर अखबार में पढ़ोगे इस बारे में या फिर आप दर्शक बनकर टीवी पर देखते हो तो पर्पज क्या नजर आएगा वो बता रहा है। The purpose was, purpose उद्देश्य, वॉज था, इस पर्पज को देखकर वॉज है, to conduct an annual review. Conduct का मतलब संचालन करना होता है वैसे। एनुअल रिव्यू, एनुअल का मतलब वार्षिक, रिव्यू का मतलब पुनरावलोकन, ऑफ टाइज संबंधों का, एंड टू रैप अप, और क्या उद्देश्य था, to wrap up. Wrap up का मतलब क्या होता है, लपेटना होता है। यहां पे रैप अप का मतलब कंप्लीट करना है, फिनिश करना है। The basic exchange and cooperation agreement, इसको शॉर्ट में कह दिया, ये एक समझौता है बी ई सी ए। तो ऊपरी तौर पर देखें तो इस मीटिंग का उद्देश्य नजर आता है कि ये एक वार्षिक प्रक्रिया है, एक सामान्य स्तर पर वार्षिक मतलब एक साल में एक बार ये लोग मिलते हैं और अपने जो संबंध है उनको रिव्यू करते हैं कि कहीं संबंध कमजोर तो नहीं हो गए हैं, क्या इनमें और सुधार करने की जरूरत है। इस प्रकार की मीटिंग है देखने पर लगता है। और ये लगता है देखने पर कि ये एक प्रयास भी है कि ये जो अग्रीमेंट है इसको कंप्लीट करने का प्रयास भी है। बी ई सी ए को फिनिश करना चाहते हैं, इस अग्रीमेंट को कंप्लीट करना चाहते हैं। फिर किसके लिए, for geo spatial cooperation. Geo spatial भूस्थानिक बोलते हैं इसको हिंदी में। भूस्थानिक का मतलब पृथ्वी पर कहां कहां पे मतलब आ, कुछ फीचर्स उपलब्ध हैं, जैसे कि मैं कहूं कि ओशियन कहां पर है, पर्वत कहां पर है, इन सब का अवलोकन। तो ये एक कॉपरेशन है, ये एक सहयोग, तो जियो स्पेशल कॉपरेशन है उसके लिए। फिर कह रहा है the last of the three enabling agreements, the last of the three enabling agreements. Enable का मतलब योग्य बनाने वाला। तो जो पिछले तीन समझौते हुए हैं, पिछले तीन जो इनेबलिंग कह सकते हो अग्रीमेंट्स हुए हैं, जो भी इन दोनों देशों को सक्षम बनाने वाले समझौते हुए हैं, उसमें जो अंतिम समझौता है, एक बात याद रखना, जब दो के लिए ही होता तो लास्ट कभी नहीं आता। लास्ट डिग्री सुपरलेटिव होती है लेट की, अगर दो के लिए हो तो लेटर आता है L double T E R, लेकिन लास्ट आ रहा है इसका मतलब ये अंतिम है, तो तीन में से अंतिम होगा, दो में से बाद वाला होगा, तो यहां पे लास्ट का प्रयोग है। तो तीन जो इनेबलिंग अग्रीमेंट्स हुए उसमें जो लास्ट वाला अग्रीमेंट है which will facilitate, अब ये विच आ रहा है इन अग्रीमेंट्स के लिए, वो अग्रीमेंट्स जो कि फैसिलिटेट करेंगे। फैसिलिटेट का मतलब क्या होता है, टू मेक समथिंग ईजियर, लिख सकते हैं आप फैसिलिटेट का मतलब। तो फैसिलिटेट से मतलब है टू मेक समथिंग ईजियर, किसी चीज को आसान कर देना, टू मेक समथिंग ईजियर, किसी भी चीज को आसान कर देना, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, ये आसान कर देंगे किस चीज को, इंटर ऑपरेबिलिटी को। इंटर मतलब साथ में मिलकर काम करना, साथ में चीजों को ऑपरेट करना। किस चीज के इसके बीच में, between the Indian and American defence forces, Bharat और अमेरिका के जो रक्षा जो फोर्सेज हैं, सेनाएं हैं, उनके बीच में मतलब साथ में मिलकर काम करेंगी। इस प्रकार से ये तीन समझौते जो हैं वो इस चीजों को आसान कर देंगे, या फिर अंतिम समझौता जो आसान कर देगा। एक बार फिर समझिएगा, तो ऊपरी तौर पर ये जो पर्पज है इस मीटिंग को आयोजित करने का, लगता है कि ये मीटिंग तो केवल इसलिए हुई थी कि जो एनुअल स्तर पर, वार्षिक स्तर पर जो टाइज हैं इन दोनों देशों के बीच में, समझौते जो हैं या फिर इनका जो एक रिश्ता है, इन रिश्तों का पुनर्वलोकन करने को ये मीटिंग आयोजित की गई थी। और ये मीटिंग आयोजित की गई थी बी ई सी ए को कंप्लीट करने के लिए, रैपअप का कंप्लीट करना है किसके लिए, इस इस कॉपरेशन के लिए, इस सहयोग के लिए, जियो स्पेशल भूस्थैनिक सहयोग के लिए, ठीक है। फिर कह रहा है जो तीन समझौते हुए हैं, जो तीन इनेबलिंग अग्रीमेंट्स हुए हैं, इनेबलिंग का मतलब जो दोनों देशों को मजबूत कर रहा है संबंधों को, जो दोनों देशों को आगे बढ़ने के लिए योग्य बना रहा है, वो तीन समझौते जो थे उनमें से जो अंतिम समझौता है, अंतिम समझौता जो कि यहां फैसिलिटेट करेगा, आसान बनाएगा किसको, दोनों देशों की जो रक्षा सेनाएं हैं उन दोनों देशों के साथ में काम करने को और अधिक आसान कर देगा, इंटरऑपरेबिलिटी को आसान कर देगा। इंटरऑपरेबिलिटी दो चीजें हैं, एक तो इंटर है, इंटर का मतलब तो हो गया आंतरिक, ऑपरेबिलिटी का ऑपरेशन की क्षमता विकसित करेगा, मतलब दोनों देश मिलकर आपस में ये ऑपरेट कर पाएंगे, दोनों जुड़कर साथ में काम कर पाएंगे, इस चीज को आसान कर देगा। तीन में से अंतिम समझौता। एक छोटी सी बात यहां पे और गहरी बात बताई थी मैंने कि लास्ट दे रखा है, तो अगर दो होता तो लेटर होता L A double T E R. याद रखिएगा दो चीजें होती हैं, एक एल ए टी ई से आप बनाते हो L A T E R, फिर इसका सुपरलेटिव करते हो तो लेटेस्ट बनता है। एक एल ए टी ई से आप बनाते हो L A double T E R और फिर इसका लास्ट बनता है। तो मैं इसकी बात कर रहा हूं, अगर दो होता तो लेटर होता, दो से अधिक है तो लास्ट है, ठीक है। फैसिलिटेट का मतलब क्या हुआ आपने समझ ही लिया। बिटवीन इसलिए है क्योंकि दो की बात है और बिटवीन के साथ में एंड लगता है, ये भी यहां पे क्लियर है। Is it right? आगे देखिएगा, अदर अग्रीमेंट्स साइंड और रिव्यूड, अन्य जो अग्रीमेंट्स है, अदर के बाद में नाउन है वो प्लूरल लगता है, ध्यान रखेंगे। अगर the other होता यहां पे तो यहां पे नाउन है वो सिंगुलर आता, अदर के बाद में नाउन प्लूरल आता है, the other होता तो यहां पे क्या आता, सिंगुलर आता। तो अदर अग्रीमेंट्स, बाकी के जो समझौते हैं, साइंड और रिव्यूड, जो साइन किए गए हैं या जिनका पुनरावलोकन किया गया है। रिव्यू को ध्यान से देखेंगे तो री प्लस व्यू है, री का मतलब पुनः है, व्यू का मतलब देखना है, जिसको फिर से देखा गया है, पुनरावलोकन किया गया है। तो अन्य समझौते जो कि साइन किए गए हैं, ये एडजेक्टिव के रूप में आ रहा है, और रिव्यूड, अब देखो और के दोनों और भी चीजें सेम है, ये जैसे थर्ड फॉर्म है, ये भी थर्ड फॉर्म है। अभी थर्ड फॉर्म इसलिए पढ़ रहा हूं क्योंकि past participle adjective, adjective second form तो हो ही नहीं सकता। एडजेक्टिव जब आप वर्ब को एडजेक्टिव में कन्वर्ट करते हो तो दो तरीके के ऑप्शंस आपके पास होते हैं, या तो I N G form में लगाइए जिसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है, या फिर आप लगाइए थर्ड फॉर्म जिसे पास्ट पार्टिसिपल कहा जाता है, तो ये थर्ड फॉर्म है। तो अन्य समझौते जिनको साइन किया गया है, जिन पर हस्ताक्षर हुए हैं या फिर जिनका पुनरावलोकन किया गया है, इंक्लूडेड उन अग्रीमेंट्स में शामिल था क्या, Those in the areas of health. अब ये दोज है अग्रीमेंट्स के लिए, इनमें वो एग्रीमेंट शामिल हैं जो किस क्षेत्र के हैं, स्वास्थ्य के क्षेत्र में कोविड नाइनटीन का जो कोऑपरेशन है, कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस की बात है, उसमें जो आपसी सहयोग है उसका समझौता, building strategic and petroleum reserves in the U S, इसमें वो भी समझौता था। बिल्डिंग बनाना, स्ट्रेटेजिक रणनीतिक या सामरिक, पेट्रोलियम रिजर्व्स, पेट्रोलियम रिजर्व्स का मतलब पेट्रोलियम का भंडार, कि सामरिक महत्व से कभी लड़ाई वड़ाई अगर हो गई, अगर युद्ध हो गया तो यू एस के अंदर पेट्रोलियम रिजर्व्स बनाने के ऊपर यहां समझौता था। रिन्यूएबल एनर्जी, जो नए ऊर्जा के स्रोत जैसे कि सौर ऊर्जा है, उससे संबंधित समझौता था। स्पेस से संबंधित, अंतरिक्ष से संबंधित, साइबर स्पेस से संबंधित, इंटरनेट वगैरह सब कुछ ये साइबर स्पेस हो गया। काउंटर टेररिज्म का मतलब आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई करने के संबंधी कि दोनों देश मिलकर लड़ेंगे। एंड काउंटर नारकोटिक्स, नारकोटिक नशीली दवाइयों को, नशीले पदार्थ को, ड्रग्स वगैरह को बोलते हैं, तो उसके खिलाफ मिलकर लड़ेंगे, ये समझौते शामिल थे। ये बाकी के समझौते हैं, तीन समझौते जो बात करी है वो पिछले वाले बात कर दी है, ठीक है ना। तो अब ये कह रहा है कि बाकी के जो समझौते थे जिन पर हस्ताक्षर हुए दोनों देशों के प्रतिनिधियों के द्वारा, जो डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके द्वारा, या फिर जिनको रिव्यू किया गया, उनमें क्या क्या शामिल था, तो उनमें शामिल था एक तो वो समझौते जो कि हेल्थ और कोविड नाइनटीन कोऑपरेशन के संदर्भ में किए गए। यहाँ पे वो समझौता शामिल था जो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स बनाने के ऊपर, स्ट्रेटेजिक का रणनीतिक होता है, पेट्रोलियम पता ही है, रिजर्व्स का भंडार होता है, तो यू एस के अंदर सामरिक महत्व से पेट्रोलियम के भंडार बनाने के ऊपर समझौता जो हुआ वो, रिन्यूएबल एनर्जी के लेकर जो समझौता हुआ वो, स्पेस का समझौता, साइबर स्पेस का, टेररिज्म के खिलाफ लड़ने को लेकर और नारकोटिक्स के खिलाफ, मतलब नशीले पदार्थ या जो ड्रग्स वगैरह हैं उनके खिलाफ लड़ने को लेकर समझौता। इन the joint statement, तो कह रहा है संयुक्त वक्तव्य में, जॉइंट स्टेटमेंट संयुक्त वक्तव्य, दे इश्यूड जो उन्होंने जारी किया, दे कौन हो गया ये, भारत और अमेरिका। तो भारत और अमेरिका ने दोनों ने मिलकर जो यहाँ पे जॉइंट स्टेटमेंट इश्यू किया, the ministers also called on Pakistan, call on का मतलब किसी से कोई काम करने के लिए कहना। If you ask somebody to do something it means you call on that. तो ये कह रहा है कि the minister, जो मिनिस्टर्स हैं, जो दोनों देशों के डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, उन्होंने पाकिस्तान से कहा to take immediate sustain and irreversible action, कि पाकिस्तान ले इमीडिएट तत्कालिक, सस्टेन्ड कंटिन्यूअस, सस्टेन्ड से मतलब होता है कंटिन्यूअस, लगातार, इरिवर्सिबल का मतलब है कि जिसे आप वापस नहीं ले सकते हो, एक्शन मतलब कदम उठाए, against cross border terror groups, किसके खिलाफ उठाए, क्रॉस बॉर्डर मतलब सीमा पार जो आतंकी समूह है उनके खिलाफ, ऑन इट्स सोइल जो उसकी जमीन पर यहां पे काम करते हैं, ऑपरेट करते हैं अपने संगठनों को। इट्स यहां पे पाकिस्तान के लिए पजेसिव एडजेक्टिव है, सोइल का मतलब मिट्टी होता है, और पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में जो भी शब्द होता है वो नाउन होता है, तो it's soil, soil यहाँ पे नाउन हो गया।
एंड टू ब्रिंग, और ये भी कहा है कि justice, bring to justice the perpetrator, perpetrator का क्रिमिनल्स होता है, अपराधी होता है। और ये भी कहा है कि ब्रिंग टू जस्टिस मतलब सजा दिलाओ, न्याय दिलाओ, मतलब यहाँ पे सजा दिलाओ किसको, जो अपराधी थे, किसके, दो हज़ार आठ के जो मुंबई में हमले हुए थे उसके, दो हज़ार सोलह में जो उरी अटैक हुआ था उसका, एंड पठानकोट के जो हमले हुए थे उसके। स्ट्राइक्स का मतलब अटैक से है, हमलों से है। एक बार फिर समझना कहां से, यहां से देखिए। इन the joint statement, दोनों देशों के प्रतिनिधियों ने जो संयुक्त वक्तव्य दिया, दोनों देशों की तरफ से जो जॉइंट स्टेटमेंट आया जो उन्होंने इश्यू किया था, तो मिनिस्टर्स ने पाकिस्तान से कहा है, पाकिस्तान से कहा है कि आप तत्कालिक, लगातार, कंटिन्यूअस और ऐसे स्टेप्स जो कि वापस नहीं ले लिए जा सके, मतलब ऐसा नहीं है कि एक बार आपने स्टेप ले लिया फिर वापस रिट्रीट हो गए, पीछे हट गए, ऐसा नहीं, इरिवर्सिबल स्टेप्स लो, कदम उठाओ, किसके खिलाफ, सीमा पार आतंकवादी जो संगठन है उनके खिलाफ जो उसकी जमीन पर चल रहे हैं, पाकिस्तान की जमीन पर चल रहे हैं। और कहा है कि जो अपराधी हैं, जो आरोपी हैं किसके, दो हज़ार आठ के मुंबई हमलों के, दो हज़ार सोलह के उरी हमलों के और पठानकोट हमलों के, उन हमलों के जो आरोपी हैं उनको सजा दो, ये पाकिस्तान से कहा है दोनों देशों ने संयुक्त स्टेटमेंट में। बात समझ में आ रही है यहां तक? आगे देखिए, हाउएवर, हालांकि, इसका मतलब हो गया हालांकि, the timing and the tenor, timing का मतलब समय, टेनर का मतलब यहां पे मीनिंग है, टेनर से मतलब देखिएगा, टेनर से मतलब यहां पे है मीनिंग, ये दे रखा देखो, सेंस, मीनिंग, इंपोर्ट, इंटेंट। एक इंपोर्ट वर्ड भी यहां दे रखा है, इसका मतलब भी मीनिंग है। यहां पे इंपोर्ट वैसे आयात होता है, लेकिन यहां पे इसका मीनिंग है, अर्थ है। तो एक ही वर्ड के बहुत सारे मीनिंग अलग अलग रेफरेंस में देखे जाते हैं, तो उसका भी ध्यान रखना, अंग्रेजी इसी का तो नाम है। तो हाउएवर, हालांकि जो टाइमिंग है और टेनर है अमेरिकन प्रोनाउंसमेंट्स का, प्रोनाउंसमेंट्स का मतलब अनाउंसमेंट्स है, घोषणाएं हैं, इसका मतलब है अनाउंसमेंट, ठीक है। तो हालांकि जो समय है, टाइमिंग्स है और टेनर है अमेरिकन प्रोनाउंसमेंट्स का, मतलब जो भी ये घोषणाएं हुई हैं उनका जो टाइमिंग है, उनका जो मीनिंग है, प्रायर टू, प्रायर के साथ टू लगता है, प्रायर टू का मतलब है से पहले, किसके पहले, the visit, ये जो विजिट हुआ उससे पहले। मेड it clear, इसने ये स्पष्ट कर दिया that the large larger import की अधिक बड़ा, लार्जर डिग्री कंपैरेटिव हो गया, लार्ज का बड़ा, लार्जर अधिक बड़ा, इंपोर्ट का मतलब मीनिंग किसका, इस विजिट का, फॉर the Trump administration, किसके लिए, ट्रंप प्रशासन के लिए, was about dealing with China, वो क्या था, तो वो जो इंपोर्ट था, वो जो मीनिंग था वो था, इंपोर्ट को देखकर वॉज है, about dealing with China, deal with का मतलब है टैकल करना चाइना को, चाइना से दो दो हाथ करने की यहां ठान रखी है, चाइना को डील करने के लिए ये इन्होंने विजिट किया है, ये इसका मीनिंग निकलता है। तो कह रहा हालांकि जो टाइमिंग है और ये जो इसका मीनिंग है, अमेरिकन जो यहाँ पे घोषणाएं हुई हैं किससे पहले, इस विजिट से पहले, जो यहाँ ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर आए हैं और इन्होंने जो विजिट किया है, है ना, तो इन मतलब विजिट से पहले ही इन्होंने कुछ घोषणाएं की, उसका उन घोषणाओं का जो टाइमिंग है, उसका जो मीनिंग है, उन चीजों ने यहां स्पष्ट कर दिया है क्या कि जो बड़ा इसका अर्थ है, व्यापक अर्थ है इस विजिट का, किसके लिए, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, ट्रंप प्रशासन के लिए, वो क्या था कि वो था चाइना को, चाइना से डील करना ही इनका मकसद है, ठीक है।
आगे देखिए, इन एवरी इंटरेक्शन, इंटरेक्शन बातचीत होता है, एवरी का मतलब प्रत्येक, तो हर एक बातचीत में जो भी इनका इंटरेक्शन हुआ है, जो भी बातचीत हुई है, उसमें U S secretary of state, तो ये हो गया विदेश, माइक पॉम्पियो, एक प्रकार से ये यहाँ पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को आप विदेश मंत्री मान सकते हैं, उसी के इक्विवेलेंट यहाँ पे ये पोस्ट होती है। तो माइक पॉम्पियो जो है हर एक बातचीत में उन्होंने संकेत दिया है, रेफर के साथ में टू लगता है, रेफर टू का मतलब संकेत करना है। तो हर एक जो इंटरेक्शन हुआ है उसमें U S secretary of state जिनका नाम माइक पॉम्पियो है, उन्होंने संकेत किया है किस ओर, the challenge from Beijing, Beijing का मतलब यहाँ चाइना राजधानी है, तो उसी देश की ओर संकेत है। तो यहां उन्होंने संकेत किया है कि जो भी यहां पे चैलेंज है चाइना की तरफ से उसकी ओर संकेत किया है। दूसरी बात, of the need to build a counter coalition, इन्होंने संकेत किया है नीड की ओर कि आवश्यकता है, किस चीज की आवश्यकता है, टू बिल्ड बनाने की, अ काउंटर कोलिशन, कोलिशन का मतलब गुट होता है, ग्रुप होता है, समूह होता है, कि एक समूह बनाने की आवश्यकता है। काउंटर कोलिशन का मतलब जो खिलाफ काम कर सके, जहां काउंटर लगता है वो किसी के विपरीत अगेंस्ट होता है, ठीक है। तो ये खिलाफ काम कर सके किसके, the Chinese communist party, जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है उसके खिलाफ। और आगे एंड टू फर्दर, फर्दर का मतलब यहां पे आगे बढ़ाना है, वर्ब के रूप में है, और आगे बढ़ा सके U S Indo Pacific policy in this regard, in this regard का मतलब इस संदर्भ में, और इस संदर्भ में जो भी इंडो पैसिफिक पॉलिसी है उसको आगे बढ़ा सके, ये यहां पे इसका मकसद है। तो कह रहा है कि हर एक इंटरेक्शन, हर एक बातचीत में U S secretary of state जिनका नाम माइक पॉम्पियो है, उन्होंने संकेत किया है किस ओर, जो भी चाइना से चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है उन चुनौतियों की ओर, उन चैलेंजेस की ओर। यहां इन्होंने संकेत किया है कि भाई आवश्यकता है, इन्होंने बातचीत किस बारे में की है, बातचीत की है आवश्यकता है किस चीज की, कि एक गुट बनाया जाए किसके खिलाफ, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के खिलाफ। और इन्होंने कहा है कि इंडो पैसिफिक जो पॉलिसी है उसको आगे बढ़ाने का काम किया जाए, ठीक है। इंडो पैसिफिक जो भी हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के बीच जो भी देश है वहां पे जो सामरिक महत्व है, जो कुछ भी उनके कॉपरेशन की बात है उसकी बात कर रहा है। इन इंडिया, भारत में, he made a reference to, reference में भी टू लगता है, उन्होंने ही किसके लिए आ रहा है, माइक पॉम्पियो के लिए। थोड़ा सा ये समझना होता है, ये आपके क्वेश्चन खुद से पूछा करो आप कि ये ही किसके लिए आ रहा है, तो यहाँ पता लग गया आपको माइक पॉम्पियो। यही चीजें होती हैं जो आप जब पैसेज करते हो एग्जाम में, सॉल्व करते हो पैसेज, तो वहां पर बहुत ही चीजें ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तो भारत में ही मेड अ रेफरेंस, उन्होंने संकेत किया the increasing aggression, aggression आक्रामकता, इंक्रीजिंग बढ़ती हुई, तो ये आपका एडजेक्टिव हो गया कि नहीं, अग्रेशन यहाँ पे नाउन है और नाउन की विशेषता बताने वाला शब्द एडजेक्टिव हो गया। चूंकि वर्ब से एडजेक्टिव बनाया है तो क्या कहा कहा जाएगा, वर्बल एडजेक्टिव, इसे पार्टिसिपल कहते हैं। और कौन सा पार्टिसिपल है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो भारत में उन्होंने रेफरेंस दिया the increasing aggression, बढ़ती हुई आक्रामकता का, एंड डीस्टेबलाइजिंग एक्टिविटीज, डीस्टेबलाइजिंग का मतलब होता है अस्थिर करने वाली, वीक करने वाली, कमजोर करने वाली एक्टिविटीज का, बाय चाइना, चाइना के द्वारा, ठीक है। तो भारत में उन्होंने संकेत किया किस ओर, जो बढ़ती हुई आक्रामकता है और चाइना के द्वारा जो कमजोर कर देने वाली कार्य है, एक्टिविटीज है, उस ओर यहां पे इशारा किया माइक पॉम्पियो ने।
एंड मेंशन्ड इंडियन सोल्जर्स, और उन्होंने भारतीय उन सोल्जर्स का भी मेंशन किया, उनका भी नाम लिया, killed in clashes with the P L A, जो पी एल ए के साथ लड़ते हुए, चाइनीज सेना के साथ लड़ते हुए शहीद हो गए थे, उनके बारे में भी चर्चा इन्होंने की। क्लैश का मतलब भिड़ंत है, क्लैश का मतलब लड़ाई है। ऑन the L A C, कहां पर ये भिड़ंत हुई थी? एल ए सी पर। एल ए सी हो गया लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो भारत और भारत और चाइना के बीच जो बॉर्डर है उसे एल ए सी कहा जाता है। इन जून, कब की बात है? जून में। गलवान वैली आपको ना ध्यान होगा, हमने editorial भी डिस्कस किया था उसका। तो भारत में माइक पॉम्पियो ने संकेत किया चाइना के द्वारा जो भी आक्रामक नीतियां अपनाई जा रही है उसके उसके बारे में, और कहा है कि जो भी चाइना प्रयास कर रहा है अस्थिर करने का, डिस्टेबलाइज करने का, उस बारे में, और भारतीय सोल्जर्स का भी इन्होंने नाम लिया जो शहीद हुए थे, जो चाइना के साथ, चाइनीज सेना के साथ लड़ते हुए शहीद हुए थे जून के महीने में, उनका नाम भी लिया। He is taking the same message to his next stops. Stops का मतलब जहां आगे रुकेंगे, इनका आगे का टूर था, माले का टूर था, कोलंबो को श्रीलंका इनको जाना था, मतलब कल ये टूर हो चुका हालांकि। तो he is taking the same message, वह ये ही फिर से माइक पॉम्पियो के लिए है, is taking ले रहे हैं, the same message वही संदेश लेकर जा रहे हैं अगले अपने स्टॉप्स जो भी हैं, अगले जहां भी वो रुकेंगे, आगे जहां भी देश का विजिट करेंगे वहां पर भी ये संदेश वो लेकर जा रहे हैं, ये कहना चाहता है। आगे देखिए, इन कोलंबो एंड माले, मैंने कहा दो देश हैं, कोलंबो राजधानी है श्रीलंका की, माले राजधानी है मालदीव्स की, ठीक है, मालदीव के लिए है। तो कोलंबो और मालदीव में ऑन वेंसडे, वेंसडे को, अब देखो यहां से यहां तक थोड़ी सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। He is also visiting Indonesia, तो कह रहा है इन दो देशों के अलावा वो और कहां विजिट करेंगे, इंडोनेशिया भी विजिट करेंगे। Mister Pompeo raise the need, तो इन देशों में जो वेंसडे को हुआ है, मतलब कल ही इनका विजिट हुआ है, तो मिस्टर पॉम्पियो ने रेज किया, रेज किया मतलब उठाया। अब रेज एक ऐसी वर्ब है जो ट्रांजिटिव वर्ब होती है, रेज के बाद निश्चित रूप से आपको एक ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। तो मिस्टर पॉम्पियो ने आवश्यकता को उठाया, किसकी आवश्यकता? To counter and provide alternatives. Counter का मतलब तो किसी के अगेंस्ट जाना, प्रोवाइड का मतलब प्रदान करना, ऑल्टरनेटिव्स का विकल्प, ऑल्टरनेटिव किसका है तो उसके लिए ऑल्टरनेटिव के साथ में टू लगता है, विकल्प किसका? What he called, जो कुछ उन्होंने कहा, चाइनाज बैड डील्स, जो चाइना की बैड डील्स, मतलब चाइना अग्रीमेंट करता है, चाइना समझौते कर लेता है, चाइना हस्ताक्षर कर लेता है कि आगे से हम नहीं लड़ेंगे, आगे से हम लोग आपकी जमीन नहीं हथियाएंगे, फिर जाके वो फिर से ऐसे काम करता है, उसको बैड डील्स कहा है। वायलेशंस का मतलब उल्लंघन है, किसका उल्लंघन? सॉवरेनिटी का, सॉवरेनिटी का संप्रभुता है। एंड लॉलेसनेस, अराजकता, ऑन लैंड एंड सी, कहां पर? थल भाग में और समुद्री भाग में, जल में थल में, दोनों जगह पे। संप्रभुता का मतलब एक देश की एक फ्रीडम होती है, देश स्वायत्तता होती है, देश की संप्रभुता, देश का अधिकार होता है किसी क्षेत्र पर, उसकी बात कर रहा है। तो कह रहा है कि कोलंबो में और माले में वेंसडे को है ना, और ये विजिट करेंगे इंडोनेशिया का भी। इन दोनों जगह पे वेंसडे को मिस्टर पॉम्पियो ने आवश्यकता को उठाया, उस आवश्यकता पर जोर दिया कि आवश्यकता है ऐसे ऑल्टरनेटिव तैयार करने की, ऐसे विकल्प देने की और ऐसे विकल्पों को मतलब सामने खड़ा करने की चाइना के, जो कि जैसा कि उन्होंने कहा किसके खिलाफ खड़ा करना है, चाइना की बैड डील्स के खिलाफ, और किसके खिलाफ, जो संप्रभुता और अराजकता उन्होंने फैलाई हुई, संप्रभुता का जो उल्लंघन किया गया चाइना के खिलाफ, चाइना के द्वारा, और जो अराजकता फैलाई गई चाइना के द्वारा लैंड और सी पर, उसके खिलाफ यहाँ पे इन्होंने कहा है कि काउंटर करने की आवश्यकता है, आवश्यकता है कुछ विकल्प प्रदान करने की। ये बातें माइक पॉम्पियो ने माले और कोलंबो में भी की। फॉर न्यू दिल्ली, ये भारत के लिए हो गया, न्यू दिल्ली भारत। तो भारत के लिए the visit by the U S officials, जो यू एस के अधिकारियों ने विजिट किया है, वॉज, ये विजिट जो था वॉज इसको देखकर है, अ वे, एक तरीका था टू डेमोन्स्ट्रेट, दिखाने का, क्या दिखाने का, that the bilateral relationship, कि द्विपक्षीय रिश्ता जो है, दोनों देशों का जो रिश्ता है, is pole proof, ये पोल प्रूफ है, जैसे हम कहते हैं वाटर प्रूफ है, इसका मतलब उस पर पानी का प्रभाव नहीं पड़ेगा, वैसे पोल प्रूफ है, इसका मतलब चुनाव का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। And will grow regardless of, regardless का ऑफ का मतलब होता है इररेस्पेक्टिव ऑफ, मतलब इस बात से कोई लेना देना नहीं है, और वो बढ़ेगा, रिश्ता जो है बढ़ेगा, रिगार्डलेस ऑफ, इस बात से कोई मतलब नहीं है नवंबर थ्री इलेक्शन रिजल्ट की तीन नवंबर को जो वहां पे चुनाव है उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, लेकिन दोनों देशों का रिश्ता बढ़ेगा। तो कह रहा है भारत के लिए जो यू एस अधिकारियों का विजिट हुआ है, ये विजिट एक तरीका था ये दिखाने का, डेमोन्स्ट्रेट करने का मतलब दिखाने का, डेमो इसी को बोलते हैं, शॉर्ट में डेमोन्स्ट्रेट को ही डेमो बोलते हैं। जो आप लोग इंस्टीट्यूट्स वगैरह में डेमो लिया होगा आप लोगों ने, तो डेमो इसी का शॉर्ट शॉर्ट वर्जन है। तो भारत के लिए जो ये विजिट हुआ यू एस अधिकारियों का, वो एक तरीका था ये दिखाने का कि द्विपक्षीय रिश्ते जो हैं, इन दोनों देशों के जो रिश्ते हैं, दोनों देशों में बाइलेटरल द्विपक्षीय हैं। अगर यहाँ पे होता केवल यहाँ पे आप कर देते पॉली मल्टीलेटरल कर देते तो यहाँ पे बहुपक्षीय हो जाता, ठीक है ना। लेटरल जो है यूनिलेटरल कर दोगे तो एक पक्षीय हो जाएगा, लेटरल साइड को दर्शाता है। तो ये इन्होंने दर्शाने का तरीका था कि दोनों देशों के बीच का रिश्ता जो है वो चुनावों पे आश्रित नहीं है, चुनावों का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, और ये बढ़ेगा रिश्ता चाहे परिणाम कुछ भी निकले। जो नवंबर तीन का रिजल्ट है उसका रिगार्डलेस के साथ ऑफ लगता है, रिगार्डलेस ऑफ का मतलब यहाँ पे इररेस्पेक्टिव ऑफ है कि इस बात से कोई मतलब नहीं है। The B E C A agreement, ये हमने पढ़ाई था फर्स्ट स्लाइड में ही। तो बीईसीए जो अग्रीमेंट है साइंड, जो कि हस्ताक्षर इस पे किए गए हैं, is an important addition, ये एक अतिरिक्त चीज जोड़ दी गई है to India's defence and strategic capabilities. किसमें? भारत की रक्षा और सामरिक जो भी क्षमताएं हैं उसमें एक अतिरिक्त चीज जुड़ गई है बीईसीए अग्रीमेंट। तो ये बीईसीए जो समझौता हुआ है जिस पर हस्ताक्षर हुए हैं, ये एक महत्वपूर्ण चीज जुड़ गई है भारत के रक्षा और सामरिक जो क्षमताएं हैं उसमें। एंड it is significant, और ये महत्वपूर्ण है दैट की the India U S ties have been reaffirmed now. क्या महत्वपूर्ण है कि भारत और यू एस के जो रिश्ते हैं have been reaffirmed, ये मतलब क्या किए जाएं, फिर से सुदृढ़ बनाए जाए। री का पुनः, अफर्म का मतलब सुदृढ़ करना।
Now given, अब गिवन that, given that का मतलब कंसिडरिंग, ये काफी बार पढ़ा है आपने कि गिवन जब बीच में लगता है, प्रेपोजिशन का रोल में आता है, तो इसका मतलब होता है कंसिडरिंग। क्या देखते हुए, that it could take some months for the U S administration, कि ये कुछ महीने ले सकता है यू एस प्रशासन के लिए, इसमें कुछ महीने लग सकते हैं यू एस। अभी कुड जो है ये पॉसिबिलिटी बता रहा है कैसा हो सकता है कि कुछ महीने लग जाएं यू एस प्रशासन को, किस लिए, to restart bilateral engagements post elections. Post elections का मतलब चुनाव के बाद रीस्टार्ट फिर से प्रारंभ करना, बायलैटरल द्विपक्षीय एंगेजमेंट्स का मतलब रिश्ते कह सकते हो, दोनों देशों को फिर से चुनाव के बाद आ, कुछ महीने लग सकते हैं इन द्विपक्षीय रिश्तों को फिर से पटरी पर लाने में। बिल्कुल निश्चित रूप से व्यवस्था बदलेगी तो निश्चित रूप से चीजें भी टाइम लेंगी। तो बी ई सी अग्रीमेंट जो साइन किया गया है वो एक अतिरिक्त चीज जुड़ गई है भारत के रक्षा और सामरिक जो क्षमताएं हैं उसमें, और ये महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंट का इंपॉर्टेंट होता है, वाइटल होता है कि भारत और यू एस के जो टाइज हैं, समझौते हैं, have been रीअफर्म्ड, इनको रीअफर्म किया गया है ना। अब किस चीज को देखते हुए कि ये जो चीज है वो मतलब अब क्या कुछ महीने ले सकती है, यू एस प्रशासन के लिए काफी कुछ महीने लग सकते हैं चुनावों के बाद फिर से द्विपक्षीय रिश्तों को शुरुआत करना, कुछ समय यहां पे इनको लगेगा। आगे देखिए, वाइल वेलकमिंग, वाइल के ठीक बाद में जब वर्ब लगाते हो तो सीधा I N G लगता है। This has been told by me many times. तो while welcoming their U S interlocutor, interlocutor का मतलब बातचीत करने वाले, है ना, डायलॉग करने वाले। तो स्वागत करते हुए क्या अपने जो यू एस के बातचीत करने वाले लोग हैं, जो यू एस की तरफ से जो भी फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर आए थे उसी के लिए है, उनका स्वागत करते हुए एंड टेकिंग टाइज फॉरवर्ड, और जो सम, जो इनकी रिश्ते हैं उनको आगे ले जाते हुए। अब देखो जैसे यहाँ वेलकमिंग आया है वैसे यहाँ पे टेकिंग आया है, इसीलिए कहता हूं कि एंड के दोनों साइड में आपको same types of words use करने चाहिए। ये एक बैलेंस का काम करता है, ये तराजू का काम करता है, दोनों को बैलेंस करता है। तो अपने जो यू एस इंटरलोक्यूटर्स है, देयर यहाँ पे आप कह सकते हो भारत के लिए आ रहा है, सरकार के लिए आ रहा है। तो यू एस इंटरलोक्यूटर्स का मतलब तो हो गया कि यू एस की तरफ से जो बातचीत करने के लिए फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर आए थे, उनका स्वागत करते हुए और रिश्तों को आगे ले जाते हुए, हाउएवर फिर भी it is significant, ये महत्वपूर्ण है, इट को देखकर इज है दैट की the government has chosen not to enter into the comments. Government ने चुना है, क्या चुना है कि वो एंटर नहीं करेगा। एंटर के साथ इनटू इसलिए है क्योंकि डिस्कशन की बात है, जब भी डिस्कशन के अंदर प्रवेश करना हो, समझौते की बात करनी हो, ठीक है, डील की बात करनी हो तो एंटर में इनटू लगता है, वैसे प्रवेश करने की बात हो तो इनटू नहीं लगता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या चुना है कि गवर्नमेंट जो है, जो भी इन्होंने टिप्पणियां की थी, किसने टिप्पणियां की थी, माइक मिस्टर पोम्पियो ने, उनमें प्रवेश नहीं करेगा, मतलब उनसे कोई यहां पे कह सकते हो कि आ, सहमत नहीं होगा ऑन इंडिया चाइना चैलेंज।
तो भारत का जो चाइना की चुनौती है उसको लेकर मिस्टर पॉम्पियो ने जो कुछ भी बातें कही है उन बातों में भारत ने कोई मतलब दिलचस्पी नहीं ली, भारत मतलब इन बातों से अग्री नहीं हो रहा है, ये जरूर यहां पे स्पष्ट कर दिया है। In keeping with, keep with का मतलब होता है तालमेल बिठाना, जैसा कि कहा गया है उसी कमिटमेंट के अनुसार काम करना। New Delhi stated policy, policy नीति, स्टेटेड जो कुछ भी कहा गया था, जो भी अभिव्यक्त थी, तो भारत की जो स्टेटेड पॉलिसी रही है उसी के साथ भारत चल रहा है। क्या पॉलिसी रही है? That the L A C tension are a bilateral matter, की एल ए सी पर जो भी परेशानियां हैं, जो भी टेंशन्स हैं, वो टेंशन्स एक द्विपक्षीय मुद्दा है, भारत और चाइना दोनों का मुद्दा है, यहां पे किसी तीसरे देश की आवश्यकता नहीं है। भारत हमेशा से कहता रहा है और उसी के साथ भारत चला है। तो कह रहा है कि ठीक है, स्वागत तो किया है, दोनों बातचीत करने वाले लोग थे, उनका स्वागत किया है, रिश्तों को आगे बढ़ाने की बातें हुई हैं, लेकिन ये महत्वपूर्ण है कि सरकार ने अभी भी मिस्टर पॉम्पियो के द्वारा जो कुछ भी कहा गया था भारत के खिलाफ जो चाइना का चैलेंज है उसको लेकर भारत ने उसमें कोई अग्रीमेंट नहीं दर्शाया, भारत ने उसमें एंटर नहीं किया बातचीत में, ठीक है। और कैसे की नहीं किया? क्योंकि भारत ने हमेशा से ही एक बात कही है कि द्विपक्षीय मुद्दा है दोनों की टेंशन, और ऐसा ही भारत पाकिस्तान के बारे में कहता रहा है कि कश्मीर मुद्दा हमारे दोनों देशों का मुद्दा है, किसी देश को हम अलाउ नहीं करेंगे। ऐसी पॉलिसी यहां पर भी भारत ने अपनाई है। The conspicuous silence, conspicuous का मतलब है क्लियर, बिल्कुल स्पष्ट, तो बिल्कुल स्पष्ट सी जो चुप्पी है फ्रॉम एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, जो विदेश मंत्री हैं उसके द्वारा। कौन है? S Jaishankar. In response to Mister Pompeo's comments, किसके प्रतिक्रिया स्वरूप? इन रेस्पॉन्स टू मतलब इनका प्रत्युत्तर नहीं दिया इन्होंने, चुप्पी साधे रखी। मिस्टर पॉम्पियो के जो भी कमेंट्स आए किसको लेकर? चाइना को लेकर। Is also, ये साइलेंस भी एक सोबरिंग रिमाइंडर है। सोबरिंग का मतलब सीरियस, ये एक सीरियस, सोलेम या सीवियर रिमाइंडर है, याद दिलाता है that while India appreciate support, क्या याद दिलाता है कि यद्यपि, अभी वाइल से दो क्लोज मिलेंगे आपको, कि यद्यपि भारत प्रशंसा करता है सपोर्ट की, किससे सपोर्ट? यू एस के सपोर्ट, यू एस सपोर्ट कर रहा है, भारत इसको तहे दिल से आभार व्यक्त करता है यू एस का। It retains, फिर भी भारत, रिटेन का मतलब होता है मेंटेन करना, कंटिन्यू करना, फिर भी भारत मेंटेन करता है, कंटिन्यू करता है, उसी चीज को बनाए रखता है। किसको? इस स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी, इसकी रणनीतिक जो स्वायत्तता है, भारत का जो रणनीतिक स्वतंत्रता है, इन डीलिंग विद थ्रेट्स, किस चीज में? डील विद, डील के साथ विद लगता है, टैकल करने के अर्थ में, ग्रैपल करने के अर्थ में। थ्रेट्स का मतलब जो भी आ, संकट हैं, कष्ट हैं, एंड ट्रबल्स, मुसीबतें, किसके साथ? विद इट्स बिगेस्ट नेबर, जो इसका सबसे बड़ा पड़ोसी है, चाइना की बात कर रहा है, ठीक है। तो कह रहा है कि जो ये स्पष्ट सी एक साइलेंस जो है, जो स्पष्ट सी एक चुप्पी साधे रखी है, किसके द्वारा चुप्पी है ये? एस जयशंकर जो भारत के विदेश मंत्री हैं। ये चुप्पी इसलिए कहा है कि, कि मिस्टर पॉम्पियो ने जो भी कमेंट्स किए उसका उत्तर नहीं दिया चाइना को लेकर, है ना। ये जो चीज है ये एक सीरियस रिमाइंडर है, ये एक सीरियस याद दिलाता है क्या कि यद्यपि भारत अप्रिशिएट करता है यू एस ने जो भी सपोर्ट दर्शाया है भारत के लिए उसका, फिर भी भारत जो है अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को रिटेन करता है। किस चीज में? कि जो भी थ्रेट्स और ट्रबल्स हैं इसके चाइना से, उसमें भारत अपना निर्णय खुद लेगा, ऐसा भारत रिटेन करता है। ठीक है, तो ये आज का editorial था। अब बात करते हैं रिवीजन की। ऑस्टेंसिबली, ऑस्टेंसिबली से मतलब होता है अपेरेंटली, ठीक है, जो देखने पर लगता है, तो ये हो गया डी। फिर रैप अप का मतलब है क्या? कंप्लीट करना, तो ये जुड़ जाएगा ई। फिर है सस्टेन्ड, सस्टेन्ड का मतलब है कंटिन्यूअस, इसको जोड़ देंगे आप ए से। फिर है टेनर, टेनर से मतलब है मीनिंग, तो ये जोड़ देंगे सी से। और फिर है कॉन्स्पिकस, कॉन्स्पिकस का नोटिसेबल है, इसको जोड़ देंगे बी से, स्पष्ट। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। ठीक है, बात करें ट्रांसलेशन की तो एक प्रकार के सेंटेंसेस हैं। जब भी आप कहते हैं कि ये लो सबूत, ये रहा आपका चश्मा, ये रही आपकी घड़ी, ये रही आपकी बाइक की चाबी, इस प्रकार के सेंटेंसेस कैसे बनाओगे? यह लो सबूत, here is the proof, here से स्टार्ट करना है। यह तुम्हारा चश्मा, here are your glasses. अब यहाँ पे योर है भाई, योर करेंगे, ग्लासेस प्लूरल ही मानते हैं, इस कारण से आर आएगा। ठीक है, here are your glasses. यह लो तुम्हारा कोट, here is your coat. ठीक है, तो ये ट्रांसलेशन हुआ। और जल्द ही एक नया फीचर लेकर आऊंगा। अभी तक मैंने प्रेपोजिशन वाले चीजें बताई थी आपको, काफी दिनों से चल ही रहा था, प्रेपोजिशन ठीक ठाक आपको आने लग गए होंगे। अब एक नया फीचर हम ऐड करेंगे एक दो दिन के अंदर इसके अंदर, तो आप देखते रहिए, जुड़े रहिए, दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें, पसंद आने पर लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं कल ठीक शाम पांच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.